नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के किसानों को सरकार दे रही चार हजार रुपया, दस हजार किसानों ने कराया पंजीकरण। Jharkhand में सुखाड़ के मौजूदा हालातों के बीच राज्य में दस हजार से अधिक किसानों ने अपना रजिस्ट्रेशन Jharkhand राज्य फसल राहत योजना के तहत कराया है। राज्य सरकार की इस योजना में प्राकृतिक आपदा की स्थिति में किसानों को राहत राशि मुहैया कराने का प्राविधान किया गया है। बता दें, फसल क्षति का आकलन कर किसानों को प्रति एकड़ तीन से चार हजार रुपये राज्य सरकार अपने कोष से देगी। राज्य सरकार ने पिछली कैबिनेट से इस योजना को मंजूरी दी है। बता दें, Jharkhand राज्य फसल राहत योजना के तहत 27 जुलाई तक कुल छियासी सौ छियासठ किसानों ने अपना रजिस्ट्रेशन कराया। वहीं इस योजना के तहत 1860 किसानों ने अपना आवेदन भी दाखिल कर दिया है। रजिस्ट्रेशन और फसल राहत के लिए आवेदन देने वाले किसानों की कुल संख्या दस हजार पाँच सौ छब्बीस है। फसल राहत योजना के लिए अब तक गुमला जिले से सबसे अधिक रजिस्ट्रेशन और आवेदन कृषि विभाग को मिले हैं। मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार 31 जुलाई को राज्य के अन्य हिस्सों में वज्रपात होने की चेतावनी जारी है। एक और दो अगस्त को Jharkhand के कुछ इलाकों में अच्छी बरसात का अनुमान जताया गया है। मौसम विभाग ने Jharkhand के उत्तर पूर्वी जिले देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज इलाकों में एक और दो अगस्त को भारी बारिश और वज्रपात होने को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। जबकि इस अवधि में Ranchi में सामान्य बादल छाए रहने और दो या अधिक बार हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होने का पूर्वानुमान है। Jharkhand में शिक्षकों की नियुक्ति शीघ्र। Jharkhand में 960 प्रयोगशाला सहायकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू किए जाने के बाद अब प्लस टू स्कूलों में स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति की बारी है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की अनुशंसा मिलने के बाद Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग इकतीस सौ दस पदों पर स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति के लिए अगले माह ऑनलाइन आवेदन को लेकर विज्ञापन प्रकाशित करने की तैयारी कर रहा है। जिन पदों पर नियुक्ति होगी उनमें अट्ठाईस सौ पचपन नियमित तथा दो सौ पैंसठ बैकलॉग पद शामिल हैं। बता दें, राज्य के प्लस टू स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति वर्ष 2012 में हुई थी। लातेहार के गांव में कांग्रेसियों का प्रवेश वर्जित। Jharkhand के लातेहार जिले के मनिका प्रखंड अंतर्गत स्थित सिंजो पंचायत के जमुना गांव में आदिवासी समुदाय के लोगों ने कांग्रेसियों के गांव में प्रवेश करने पर रोक लगा दिया है। कांग्रेस नेता अधीर रंजन द्वारा संसद में आदिवासी समुदाय की महिला राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपत्नी बोलकर अपमानित किए जाने से आदिवासी समुदाय के लोगों में काफ़ी आक्रोश है। हालांकि मीडिया के सवालों के बाद कांग्रेस नेता अधीर रंजन ने अपनी गलती मानते हुए यह बयान दिया है कि राष्ट्रपति की जगह राष्ट्रपत्नी गलती से बोल दिए थे, मेरी जुबान फिसल गई थी। इस मामले को लेकर देश भर में कई स्थानों पर लोगों ने रोषपूर्ण प्रदर्शन किया है। बता दें, वहीं जमुना गांव में ग्रामीणों द्वारा लिए गए इस निर्णय के बाद नेताओं के बीच यह चर्चा का मुख्य विषय बन गया है। Jharkhand का आतंक अमन बिहार में गिरफ्तार, पंद्रह लाख का इनामी था। Jharkhand के लोहरदगा जिले के बुलबुल जंगल में माओवादियों के खिलाफ 8 फरवरी 2022 से लेकर लगातार 10 दिनों तक सुरक्षा बलों द्वारा चलाया गया ऑपरेशन डबल बुल के बाद फरार माओवादी रीजनल कमांडर अमन गांजू बिहार के गया में पकड़ा गया। बता दें, उससे पुलिस की टीम पूछताछ कर रही है। अमन गांजू उर्फ अमर गांजू उर्फ अनिल गांजू उर्फ काजू बिहार के औरंगाबाद जिले के ढिबरा थाना क्षेत्र के झरना गांव का रहने वाला है। रामस्वरूप मांझी उर्फ स्वर्गीय लोहरी भोक्ता के पुत्र अमन गांझू के खिलाफ पंद्रह लाख रुपए का इनाम घोषित है। अमन की गिरफ्तारी पुलिस बड़ी सफलता मान रही है। Jharkhand के स्कूली बच्चों को एमडीएम में सहजन होगा अनिवार्य। पौष्टिक गुणों से भरपूर सहजन अब बच्चों के मध्याह्न भोजन की थाली में अनिवार्य रूप से शामिल होगा। बच्चों को कुपोषण मुक्त बनाने में यह बड़ा माध्यम बनेगा। Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने इसके गुणों के साथ जारी निर्देश में सहजन को सर्वोच्च प्राथमिकता देने के निर्देश दिए हैं। इस संबंध में 27 जुलाई को Jharkhand राज्य शिक्षा परियोजना के निदेशक किरण कुमारी पासी ने सभी जिला के उपायुक्तों व जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र जारी किया है। पत्र में बताया गया है कि प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना के तहत सहजन का चयन किया गया है। जानकारी के मुताबिक कृषि विज्ञान केंद्र के तीन वर्षों के रिसर्च के बाद बच्चों के खाने की थाली में सहजन परोसने का निर्णय हुआ है। जीएसटी बढ़ने पर चैम्बर ने मुख्य सचिव को लिखा पत्र। Jharkhand चैम्बर ने शनिवार को वर्कस कॉन्ट्रैक्ट पर जीएसटी की दर 12 से 18 फीसदी किए जाने के निर्णय को लेकर मुख्य सचिव से पत्राचार किया। चैम्बर ने कहा है कि जीएसटी के दर में अचानक हुए बदलाव से संवेदकों पर छह फीसदी का अतिरिक्त कर का बोझ पड़ेगा। इससे कार्य की गुणवत्ता भी प्रभावित होगी। चैम्बर महासचिव राहुल मारू ने कहा है कि जीएसटी की नई दर 18 जुलाई से प्रभावी है, जबकि सरकारी विभागों के साथ अनुबंध पूर्व में किए गए हैं। अनुबंध सहायक प्राध्यापकों ने निश्चित मानदेय की मांग की। Jharkhand सहायक प्राध्यापक अनुबंध संघ का राजभवन के समक्ष धरना प्रदर्शन तीसरे दिन शनिवार को भी जारी रहा। सिद्धू कान्हू मुर्मू विश्वविद्यालय dumka से आए डॉक्टर कुमार सौरभ ने कहा है कि सरकार हमारी मांगों पर ध्यान दे।
रांची विश्वविद्यालय के शिक्षक डॉक्टर अशोक कुमार महतो ने कहा कि सरकार हमें सम्मान का जीवन दे ताकि अपनी मूलभूत समस्याओं से मुक्त होकर पढ़ा सके। विनोबा भावे विश्वविद्यालय की सहायक प्राध्यापिका डॉक्टर रूपम कुमारी ने कहा कि सरकार हमें यूजीसी ग्रेड पे के अनुसार निर्धारित वेतन दे। सीएम को विश्व आदिवासी दिवस की तैयारी की जानकारी दी। सीएम हेमंत सोरेन से शुक्रवार को Jharkhand मंत्रालय में केंद्रीय सरना समिति रांची के एक प्रतिनिधिमंडल ने मुलाकात की। मुख्यमंत्री के समक्ष प्रतिनिधिमंडल ने 9 अगस्त 2022 के दिन विश्व आदिवासी दिवस मनाने के लिए तैयारियों के संबंध में जानकारी दी। प्रतिनिधिमंडल ने मुख्यमंत्री को अवगत कराया है कि हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी विश्व आदिवासी दिवस का आयोजन भव्य रूप से किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने केंद्रीय सरना समितियों के प्रतिनिधिमंडल को विश्व आदिवासी दिवस की तैयारी के लिए अपनी शुभकामनाएँ दी। मौके पर प्रतिनिधिमंडल में समिति के केंद्रीय अध्यक्ष भी मौजूद थे। दिल्ली से देवघर के लिए सीधी फ्लाइट शुरू। Jharkhand के देवघर से दिल्ली और दिल्ली से देवघर के लिए सीधी हवाई सेवा शनिवार से शुरू हो गई। इंडिगो की 180 सीटर फ्लाइट छः ई इकसठ इक्यानवे दिल्ली से उड़ान भरकर शाम को देवघर पहुँची। बता दें, बिहार के सारण लोकसभा क्षेत्र से सांसद राजीव प्रताप रूडी व कैप्टन आशुतोष शेखर विमान के पायलट थे। कोयले से पूरा देश जगमग, हमारे हिस्से सिर्फ कालिख। स्पीकर। Jharkhand के जामताड़ा जिले के नाला प्रखंड मुख्यालय में आज़ादी के अमृत महोत्सव वर्ष में उज्जवल भारत उज्जवल भविष्य पावर दो थीम के तहत बिजली महोत्सव का आयोजन किया गया। कार्यक्रम का शुभारंभ मुख्य अतिथि विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने किया। इस मौके पर उपायुक्त Faiz Ak Ahmad Mumtaz, chief engineer training institute Chandrapura Subodh Kumar Gupta मौजूद थे। बता दें, बिजली महोत्सव के दौरान केंद्र एवं राज्य सरकारों के बीच सहयोग और सामंजस्य बिजली क्षेत्र की प्रमुख उपलब्धियों से उपस्थित लोगों को अवगत कराया गया। ऊर्जा के क्षेत्र की उपलब्धियों को ऑडियो वीडियो के माध्यम से प्रदर्शित किया गया। गोड्डा में ग्यारह हजार आठ सौ तिरानवे बोतल शराब जब्त। Jharkhand के गोड्डा जिले के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के परसपानी में गुप्त सूचना के आधार पर मुफस्सिल थाना, पथरगामा थाना, राजा भिट्ठा थाना और नगर क्षेत्र की पुलिस ने चार ट्रकों को शक के आधार पर रोका। ट्रकों की तलाशी ली गई तो आलू की बोरियों के बीच शराब की पेटियाँ बरामद की गई, जिनमें से ग्यारह हजार आठ सौ तिरानवे बोतल शराब जब्त किए गए। गोड्डा सदर एसडीपीओ आनंद मोहन सिंह ने बताया कि शुक्रवार रात को पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी।
राज्यपाल ने रिम्स में पद्मश्री सिमोन उरांव की सेहत की ली जानकारी। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस शनिवार को रिम्स पहुँचे और पद्मश्री सिमोन उरांव से मिलकर उनकी सेहत की जानकारी ली। इस दौरान राज्यपाल ने न्यूरोलॉजी विभाग में इलाजरत पद्मश्री का हाथ थामकर उन्हें भरोसा दिलाते हुए कहा है कि आप जल्द स्वस्थ होंगे। उन्होंने न्यूरो वार्ड में करीब 20 मिनट से ज़्यादा समय गुजारा और उनके इलाज से संबंधित चिकित्सकों और परिजनों से उनके स्वास्थ्य की जानकारी ली। दो दिनों के इलाज में उनके मूवमेंट में काफ़ी सुधार हुआ है। स्वस्थ होने के बाद उन्हें डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। रिम्स में सर्वर डाउन होने से घंटों लाइन में खड़े रहे मरीज। रांची के राजेंद्र आयुर्विज्ञान संस्थान रिम्स में शनिवार को सर्वर डाउन होने के कारण मरीज व परिजनों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ा। सबसे ज़्यादा परेशानी इमरजेंसी में पहुँचे मरीजों को हुई। यहाँ सुबह के वक्त दाखिल होने वाले मरीजों को सबसे ज़्यादा परेशानी हुई। उनके बार बार के आग्रह के बाद कुछ को हाथ से पर्चा बनाकर उनका इलाज किया गया। हालाँकि जब ओपीडी खुला तो वहाँ मरीजों को घंटों लाइन में लगना, अपनी बारी का इंतजार करना पड़ा। क्रॉस वोटिंग पर Jharkhand कांग्रेस गंभीर। राष्ट्रपति चुनाव में Jharkhand से आए परिणाम के बाद कांग्रेस में खलबली मची हुई है। एनडीए प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू के समर्थन में 10 विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की थी। यूपीए के अधिकृत प्रत्याशी यशवंत सिन्हा को महज नौ वोट मिले। कांग्रेस आला कमान ने इसे गंभीरता से लिया है। हेमंत सोरेन सरकार में शामिल कांग्रेसी कोटे के मंत्रियों में फेरबदल हो सकता है। कांग्रेस के आला सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार क्रॉस वोटिंग के मामले में मंत्री पर ही गाज गिर सकती है। दो मंत्री को बदलने की तैयारी है। Jharkhand में सोलर पॉलिसी लॉन्च के बाद जस्ट ट्रांजिशन नीति की जरूरत। Jharkhand सरकार ने हाल ही में सोलर एनर्जी पॉलिसी को लॉन्च किया है। इस पॉलिसी के तहत कई ऐसी योजनाएँ हैं जिसके तहत सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए कई उपाय किए गए हैं। मसलन अगर कोई रूफ टॉप पैनल लगवाता है तो उसे 40 प्रतिशत तक की सब्सिडी दी जाएगी। ये कुछ ऐसी ही स्कीम है जिसने प्रदेश में सौर ऊर्जा को बढ़ावा मिलेगा और प्रदेश हरित ऊर्जा की ओर अग्रसर होगा। लेकिन यहाँ बड़ा सवाल यह है कि अगर प्रदेश हरित ऊर्जा की ओर अग्रसर होगा तो निसंदेह प्रदेश में एनर्जी ट्रांजिशन होगा। एनर्जी ट्रांजिशन की प्रक्रिया ज्यों-ज्यों मूर्त रूप लेगी, जस्ट ट्रांजिशन की जरूरत उतनी ही बढ़ेगी। इसलिए आज जरूरत इस बात की है कि सरकार जस्ट ट्रांजिशन को भी उतनी ही गंभीरता से ले जितनी गंभीरता ने वह एनर्जी ट्रांजिशन के लिए सौर ऊर्जा पॉलिसी को लेकर आई है।
बड़का गांव में गंगवाट पूजा के बाद धनरोपनी शुरू। Jharkhand के हजारीबाग जिले के बड़का गांव में लंबे दिनों बाद बारिश होने से धनरोपनी शुरू हो गई है। बड़का गांव प्रखंड में धनरोपनी शुरू करने की संस्कृति अनोखी है। यहाँ परंपरा है कि पहले गंगवाट की पूजा की जाती है, तब धनरोपनी शुरू होती है। इस दिन लोग अपने अपने घरों में अपने गंगवाट एवं कुल देवता को मड़ुआ शराब को तपान से पूजा पाठ करते हैं। कुछ लोग घरों में मुर्गा की बलि भी देते हैं। खेतों में अरवा चावल, गुड़ और दूध से पूजा की जाती है। इसे पचाठी भी कहा जाता है। बता दें, बड़का गांव के पंडरिया के ग्राम नायक जेठी गांजू द्वारा पूजा अर्चना करने के बाद धनरोपनी शुरू की गई। देवघर एयरपोर्ट, इंडिगो की पहली कमर्शियल फ्लाइट देवघर एयरपोर्ट पर लैंड कर गई। बता दें, कमर्शियल फ्लाइट में बारह सांसदों सहित कई गणमान्य लोग पहुंचे। लोगों के बीच भोजपुरी कलाकारों को देखने का उत्साह देखते बन रहा है। बता दें, स्पेशल फ्लाइट में डॉक्टर निशिकांत दुबे, राजीव प्रताप रूडी, मनोज तिवारी, दिनेश लाल निरहुआ, रवि किशन, सांसद अनुराग शर्मा, प्रवेश वर्मा, कमलेश पासवान, सुनील सिंह, रविंद्र कुशवाहा व सुब्रत पाठक शामिल हैं। अन्य विशेष अतिथियों में अभिनेता शेखर सुमन, भोजपुरी अभिनेत्री आम्रपाली दुबे, गायक रितेश पांडे व दीपक ठाकुर हैं। Jharkhand में बिजली महोत्सव दिखाई गई शॉर्ट फिल्म। आज़ादी का अमृत महोत्सव अंतर्गत नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय भारत सरकार की ओर से लोहरदगा जिले के सेन्हा स्थित जवाहर नवोदय विद्यालय जोगना में उज्जवल भारत उज्जवल भविष्य बिजली महोत्सव का आयोजन किया गया। कार्यक्रम का उद्घाटन मुख्य अतिथि के रूप में उपायुक्त डॉक्टर वाघमारे प्रसाद कृष्ण व अन्य अतिथियों द्वारा किया गया। इस मौके पर उपायुक्त ने कहा है कि ऊर्जा के क्षेत्र में देश ने काफ़ी प्रगति की। आज पारंपरिक तरीकों से बिजली उत्पादन ही नहीं बल्कि इससे भी आगे आकर पन बिजली संयंत्र को देश में कई जगहों पर अपनाया गया है। गुमला के तीन मजदूरों का गोवा और हरियाणा में मौत। घर की आर्थिक स्थिति खराब होने व गरीबी के कारण दूसरे राज्य मजदूरी करने गए बसिया प्रखंड के तीन मजदूरों की मौत हो गई है। इसमें दो मजदूरों की मौत गोवा व एक मजदूर की मौत हरियाणा में हुई है। अलग अलग कारणों से तीनों मजदूरों की मौत हुई है। इसमें एक मजदूर के शव को लाया गया, जबकि दो मजदूरों का शव अब तक नहीं पहुंचा है। पश्चिमी सिंहभूम के नकटी डैम में नौका विहार शुरू। पश्चिमी सिंहभूम जिला के बंदगावा प्रखंड के पहाड़ों के बीच स्थित नकटी डैम अपनी प्राकृतिक सुंदरता के लिए सैलानियों को आकर्षित कर रहा है। चक्रधरपुर से 15 किलोमीटर दूर यह डैम है। अब डैम को नौका विहार भी शुरू कर दिया गया।
बता दें, डैम में सैलानियों को हर सुख सुविधा देने का प्रयास किया जा रहा है। इस संबंध में जिला वन क्षेत्र पदाधिकारी पोडाहाट नीतीश कुमार ने बताया है कि यहाँ एनएच किनारे बांस की सुंदर सजावट से एक छोटा होटल खोला गया। Jharkhand में दरोगा भर्ती के लिए गजट जारी। राज्यपाल रमेश बैस ने Jharkhand पुलिस अवर निरीक्षक नियुक्ति नियमावली के लिए संशोधन की स्वीकृति दे दी है, जिसका गजट गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया है। इसका चयन तीन चरणों में होगा। सबसे पहले शारीरिक दक्षता की परीक्षा पास करनी होगी। इसके लिए पुरुष अभ्यर्थी को एक घंटे में दस किलोमीटर की दौड़ पूरी करनी होगी। वहीं महिलाओं को 40 मिनट में पाँच किलोमीटर की दौड़ लगानी होगी। ये केवल क्वालिफाइंग नेचर का होगा, यानी कि इसमें उत्तीर्ण होना जरूरी है। हेमंत सोरेन की बढ़ रही मुश्किलें, दाहू बच्चू संजय से पूछताछ। टेंडर विवाद, अवैध खनन आदि के मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान कर रही ईडी की टीम ने मुख्यमंत्री के प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद उर्फ पिट्टू के बाद अब साहेबगंज के दाहू यादव व बच्चू यादव के अलावा जेवर व्यवसायी संजय दीवान को भी समन कर पूछताछ के लिए रांची बुलाया है। तीनों ही व्यक्ति मुख्यमंत्री के बरहेट विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा के खास खास हैं। वहीं सहयोगी व काले कारोबारी के राजदार भी हैं। गढ़वा से गोवंश की हत्या करने वाला प्रधान का बेटा गिरफ्तार। Jharkhand के गढ़वा जिले के भंडरिया थाना पुलिस ने सिकरिया गांव से शनिवार को गोवंश की हत्या कर गोमांस के साथ एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। वह ग्राम प्रधान का पुत्र है। छापेमारी के दौरान भनक लगते ही अन्य तीन लोग फरार हो गए। गिरफ्तार आरोपित सिकरिया गांव के प्रधान अमरनाथ केरकेट्टा का पुत्र संत प्यारेलाल केरकेट्टा बताया जा रहा है। आवश्यक प्रक्रिया के उपरांत पुलिस ने उसे न्यायिक हिरासत में गढ़वा जेल भेज दिया है। इरफान अंसारी समेत Jharkhand के तीन कांग्रेस हिरासत में। Jharkhand के तीन कांग्रेसी विधायकों इरफान अंसारी, नमन बिक्सल कोगाड़ी व राजेश कच्छप को पश्चिम बंगाल के ग्रामीण हावड़ा की पुलिस ने भारी मात्रा में कैश के साथ हिरासत में ले लिया और उनसे पूछताछ कर रही है। बताया जा रहा है कि ये तीन कांग्रेस विधायक एक ही गाड़ी पर सवार थे और पूर्व मिदनापुर की ओर जा रहे थे। शनिवार देर शाम इनकी गाड़ी को पंचला थाना अंतर्गत रानीहाटी मोड़ के पास रोका गया और गाड़ी की तलाशी ली गई। बताया जा रहा है कि गाड़ी में भारी मात्रा में कैश रखा हुआ था। पुलिस की माने तो बैंक अधिकारियों से संपर्क किया जा रहा है। काउंटिंग मशीन से नकदी की गिनती की जाएगी। धन्यवाद।